Hello everyone, this is Amit Chaturvedi and I welcome all of you in Versatilebrains. दोस्तों, जो स्पोकन इंग्लिश क्लासेस 2021 की सीरीज़ चल रही है उसमें सबसे पहले हम वोकेबुलरी डिस्कस कर रहे हैं और ये जो सीरीज़ चल रही है ये आपके कंपटीशन एग्जाम्स में तो आपको हेल्प करती ही है, साथ ही साथ आपकी स्पोकन इंग्लिश को भी इम्प्रूव करती है। तो दोस्तों, जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं वो है all important words of nature and geography. इस पे दो वीडियोस हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ये उसी वीडियो का तीसरा पार्ट है और जो पहले वाले दो वीडियोस हैं नेचर और ज्योग्राफी के वो आ चुके हैं, आप playlist में जाकर उनको देख सकते हैं। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं इसका थर्ड पार्ट और ये थर्ड पार्ट डिस्कस करके हम इसको क्लोज करेंगे, फिर अगला चैप्टर देखेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। आज का जो पहला शब्द है वो है परंपरा से हटकर। परंपरा से हटकर अगर लिखा हो तो उसको हम इंग्लिश में बोलते हैं अनऑर्थोडिक। ये अन है, फिर ऑर्थो है और डिक या फिर अनऑर्थोडॉक्स। अनऑर्थोडिक या अनऑर्थोडॉक्स, ये दोनों शब्द ही एक्सेप्टेबल हैं। इसको हम कहते हैं परंपरा से हटकर। दूसरा जो शब्द है वो है क्रांति। क्रांति को हम इंग्लिश में बोलते हैं रेवोल्यूशन। रेवोल्यूशन, रेवोल्यूशन यानी क्रांति। इसको रिवोल्यूशन पढ़ो आप या रेवोल्यूशन पढ़ो, ये दोनों शब्दों का प्रोनाउंसिएशन करेक्ट है। इसका मतलब होता है क्रांति। अगला जो शब्द है वो है तर्क। तर्क को हम इंग्लिश में कहते हैं लॉजिक, यानी कुछ कहने से पहले, कुछ बोलने से पहले जो हम लॉजिक यूज करते हैं उसको हिंदी में कहा जाता है तर्क। अगला जो शब्द है वो है इसके विपरीत, तो हम कहते हैं on the contrary. On the contrary of something, किसी भी चीज के अगेंस्ट या अगेंस्ट नहीं विपरीत, यानी अगर प्लस है तो इसका कॉन्ट्ररी क्या होता है माइनस, इसके जस्ट ऑपोजिट। अगला शब्द है अभियान। अभियान को हम इंग्लिश में बोलते हैं campaign. C A M P A I G N इसकी स्पेलिंग होती है। इसमें ये जो जी शब्द लिखा है ये साइलेंट होता है, तो इस जी को हम पढ़ते नहीं है, इसको पढ़ते हैं कैंपेन। अगला जो शब्द है वो है क्षरण। क्षरण को हम इंग्लिश में बोलते हैं इरोजन। इरोजन, जैसे कि अगर मिट्टी का क्षरण हो तो उसको हम कहते हैं सॉइल इरोजन। अगला शब्द है छोटे खेत। छोटे छोटे खेतों को हम बोलते हैं paddocks. Paddocks, double D O C K S, P A double D O C K S, paddocks यानी छोटे खेत। फिर अगला शब्द है छाल। छाल को हम बोलते हैं बार्क। बार्क, छाल इन द सेंस कोई पेड़ है, उस पेड़ की जो छाल है वो किसी बीमारी में काम आती है तो उसको हम बार्क बोलते हैं। जो इसके यहाँ से पेड़ में से निकलती है जो छाल, उसको हम इंग्लिश में बोलते हैं बार्क। अगला जो शब्द है वो है युद्ध हेतु आह्वान करना, तो उसको हम बोलते हैं a call, a call the army, a call to the army या अ कॉल द आर्मी, युद्ध के लिए आह्वान करना। अगला शब्द है घेरा बनाना। घेरा बनाने को हम कहते हैं फेंस, F E N C। आपने देखा होगा किसी खेत के चारों तरफ फेंस लगी होती है, कांटों की लगी होती है या फिर तारों की लगी होती है, इसको हम बोलते हैं फेंस यानी घेरा बनाना। अगला शब्द है एक प्रकार का नेवला, इसको हम फेरेट बोलते हैं, टाइप ऑफ नेवला।
इसको हम कहते हैं फेरेट। फेरेट यानी एक प्रकार का नेवला। अगला है युद्ध के लिए तैयार करना, तो इसको हम मोबिलाइज करना कहते हैं। सैनिकों को अपॉइंट करना, उनको वेपन्स चलाना सिखाना, उनको ट्रेनिंग देना, ये पूरी तैयारी होती है युद्ध की। और इस पूरी तैयारी को एक शब्द में अगर हम कहना चाहें तो हम कहेंगे उनको मोबिलाइज करना। अगला शब्द है साधन। साधनों को हम कहते हैं रिसोर्सेज, रिसोर्सेज। अगला शब्द है बिल्लियां। बिल्लियों को टैबीज भी कहा जाता है। वैसे तो हम कैट्स कहते हैं, लेकिन इस बिल्लियों के लिए एक नया शब्द भी है, इनको हम टैबीज कह सकते हैं। टैबीज यानी बिल्लियां। अगला शब्द है आक्रमण क्षेत्र। आक्रमण क्षेत्र को हम कहते हैं इन्वेजन एरिया। आक्रमण क्षेत्र मतलब वह जगह जहां पर हमला करना है। जैसे इंडियन आर्मी है, उन्होंने पता लगाया कि यहाँ पे कुछ टेररिस्ट छुपे हुए हैं, तो वो यहाँ पे हमला करने वाले हैं। इस हमला करने की जगह को वो कहते हैं इन्वेजन एरिया, जहाँ पे उनको इन्वेड करना है। इन्वेजन एरिया मतलब आक्रमण का क्षेत्र। अगला शब्द है रुकना। रुकने को हम कहते हैं सीज। आपने देखा होगा युद्ध के बीच में सीज फायर जो होता है, यानी एक ऐसी शर्त पे मंजूरी हो जाती है और वो फाइल पे साइन हो जाते हैं कि अब हम यहाँ से हमला नहीं करेंगे, आप वहाँ से हमला मत करना। तो आप न्यूज़ पे सुनते होंगे कि पाकिस्तान ने कई बार सीज फायर का उल्लंघन किया। सीज फायर मतलब उन्होंने कहा था कि हम रुक जाएंगे, हम फायर नहीं करेंगे, लेकिन उसका उल्लंघन करते हुए उन्होंने फिर से गोलीबारी की। अगला शब्द है शिकार। शिकार को हम इंग्लिश में बोलते हैं प्रे, P R A Y, ठीक है। और प्रार्थना अगर लिखा हो, प्रार्थना करता हो तो वो होता है P R E Y, pray. I am confuse, P R A Y मतलब प्रार्थना और पी आर ई वाई यानी होता है शिकार, ये लिखा हुआ है। ओके, अगला शब्द है अविश्वसनीय रूप से, तो इनको इसको हम कहते हैं इनक्रेडिबली। इनक्रेडिबली यानी अविश्वसनीय रूप से। अगला शब्द है आश्चर्यजनक विशाल, यानी इतना ज्यादा विशाल कि आपको उसको देख के आश्चर्य हो, सरप्राइज हो, तो इसको हम बोलते हैं स्टूपेंडस, ठीक है, स्टूपेंडस, स्टूपेंडस पढ़ेंगे इसको। अगला शब्द है जाली। जाली को हम इंग्लिश में बोलते हैं मैश, M E S H, mesh यानी जाली। अगला शब्द है रोकना। रोकने को हम इंग्लिश में बोलते हैं टू स्टेम, टू स्टेम, ठीक, टू स्टेम यानी रोकना। अगला शब्द है कांपना। कांपने को इंग्लिश में बोला, बोला जाता है शिवर। शिवर यानी कांपना, सर्दी से कांपना, ठीक, डर से कांपना, ठीक है, या फिर किसी मूवमेंट की वजह से कांपना, इसको शिवर होता है, कॉमन शब्द है। अगला शब्द है पगड़ी। पगड़ी को हम इंग्लिश में बोलते हैं टर्बन। टर्बन यानी पगड़ी, जो आपने देखा होगा गांव के लोग या फिर पंजाबी लोग सर पे पहने रहते हैं, उसको हम बोलते हैं टर्बन। नेक्स्ट शब्द है हिचकिचाहट। हिचकिचाहट को हम बोलते हैं हेजिटेशन। हेजिटेशन का मतलब क्या होता है? हिचकिचाहट। जैसे स्टेज पे जाने में कुछ लोगों को हिचकिचाहट होती है, डर लगता है, तो उसको हम हेजिटेशन कहते हैं। अगला शब्द है घोषित करना। घोषित करने को कहते हैं प्रोक्लेम करना। प्रो और क्लेम, प्रोक्लेम मतलब घोषित करना। अगला शब्द है पराजय, इसको बोलते हैं हार।
हार यानी भी होता है पराजय, पराजय हार को भी कहा जाता है। इसका मतलब होता है डिफीट, डिफीट यानी हार या फिर पराजय। संभावना को हम कहते हैं प्रॉस्पेक्ट या पॉसिबिलिटी, ये दो शब्द संभावना के लिए हैं। अगला है कृपित, ये कृपित नहीं है, ये है कुपित यानी गुस्से में, तो इसको हम कहते हैं फ्यूरियस, बहुत ज़्यादा एंग्री, बहुत ज़्यादा गुस्से में, तो इसको हम कहते हैं फ्यूरियस। अगला शब्द है ईर्ष्या, ईर्ष्या को हम एनवी बोलते हैं, एनवी मतलब ईर्ष्या, जेलस भी कहा जाता है इसको। नेक्स्ट शब्द है चोट, चोट को इंजरी बोला जाता है, इंजरी मतलब चोट, किसी भी तरह की इंजरी। पसली जो हमारे शरीर के अंदर होती हैं तो उनको हम बोलते हैं ribs, R I B S, ribs यानी पसलियाँ। नेक्स्ट शब्द है पीड़ित हुए, या अगर इस, इसको हम हटा दें हुए को, तो पीड़ित जो शब्द है इसका मतलब ये होता है सफरिंग, किसी तरह की बीमारी, परेशानी, दर्द, है ना। दुष्ट शब्द है नेक्स्ट, इसको हम बोलते हैं विलन। फिल्म में आपने देखा होगा विलन जो शब्द होता है ना, विलन मतलब ऐसा आ, कोई आदमी जो बुरे काम करता है, हीरो को परेशान करता है, समाज के लोगों को परेशान करता है, उसको दुष्ट कहते हैं और उसका इंग्लिश मीनिंग होता है विलन। नेक्स्ट शब्द है बेचैन, बेचैन को हम इंग्लिश में बोलते हैं रेस्टलेस, रेस्टलेस। नेक्स्ट शब्द है रहस्यपूर्ण, तो रहस्यपूर्ण को इंग्लिश में कहा जाता है मिस्टीरियस, इसको हम पढ़ेंगे मिस्टीरियस, मिस्टीरियस यानी रहस्यपूर्ण। नेक्स्ट शब्द है शर्त, शर्त को इंग्लिश में हम कहते हैं बैट, बैट लगाना यानी शर्त लगाना। अगला शब्द है निराशा, निराशा को इंग्लिश में बोला जाता है डिसअपॉइंटमेंट, डिसअपॉइंटमेंट, डिस फिर उसके बाद अपॉइंट और फिर मेंट, डिसअपॉइंटमेंट मतलब निराशा। फिर नेक्स्ट शब्द है नीचे उतरना, नीचे उतरने को हम बोलते हैं डिसेंड, कहीं से भी डिसेंड करना मतलब नीचे उतरना। नेक्स्ट शब्द है सीढ़ी, सीढ़ी को इंग्लिश में बोला जाता है लैडर, ठीक है, वो जो नसैनी होती है ना ऐसी कहीं चढ़ने के लिए, तो उसको हम लैडर बोलते हैं, ठीक है। आपने सुना होगा स्नेक एंड लैडर, सांप सीढ़ी का खेल भी होता है, ठीक है। और वैसे जनरली जो मकानों के अंदर होती हैं उनको स्टेयर्स कहा जाता है, स्टेयर्स मतलब सीढ़ियाँ। नेक्स्ट शब्द है सिंदूर, आपने देखा होगा वो लगाने वाला जो वुमेन्स यूज करती हैं उसको वर्मिलियन कहते हैं, वर्मिलियन, इसमें जो रा है उसको प्रोनाउंशिएट नहीं करते हैं इस वाले आर को, इसका हम बोलते हैं वर्मिलियन, वर्मिलियन यानी सिंदूर। नेक्स्ट है दे देना, दे, दे देने को मेक ओवर भी कहते हैं या हैंड ओवर भी कह देते हैं या गिव जनरली हम कहते ही हैं, ठीक है। अगला शब्द है पालथी मारकर बैठना, पालथी मारकर बैठना यानी स्क्वेटर होता है, स्क्वेट या स्क्वेटर, स्क्वेटर यानी पालथी और स्क्वेट मतलब पालथी मारकर बैठना, ठीक है। इस शब्द को आप छोड़ दीजिए। फ्लंग जो है, फ्लंग ये आपको कंफ्यूज कर सकता है, इसको हम मिस कर रहे हैं, डोंट कॉपी और नोट दिस, ठीक। नेक्स्ट है बुदबुदाता गया, इसको हम कहते हैं वेंट ऑन मटरिंग। आपने किसी को डांट दिया और आपने देखा कि वो कुछ तो भी बोलता हुआ चला जा रहा था, आपको गालियां देते हुए या मन में कोसते हुए चला जा रहा था, तो उसको हम कहते हैं बुदबुदाता गया यानी वेंट ऑन मटरिंग, मटर करते हुए, ठीक। नेक्स्ट है जड़ हो जाना या अचेत हो जाना, एक तरह से बेहोश हो जाना, तो उसको हम कहते हैं स्टपीफाइड।
स्टपीफाइड यानी जड़ हो जाना, अचेत हो जाना, कोई उसमें चेतना ना बचना, एक तरह से बेहोश हो जाना, तो उसको हम स्टपीफाइड कहते हैं। नेक्स्ट है सख्त या कड़ा, तो इसको हम बोलते हैं stiff, S T I double F, stiff, ठीक। नेक्स्ट है आपत्तिग्रस्त, तो इसको हम बोलते हैं डिस्ट्रेस्ड, ठीक। आपत्ति मतलब कोई परेशानी, कोई मुसीबत फेस करने पड़ जाने के बाद, तो आपत्तिग्रस्त यानी डिस्ट्रेस्ड, ठीक। नेक्स्ट शब्द है दम घुटा हुआ, तो स्टिफ्ड होता है, या दम घुटना तो स्टिफ होता है, S T I F F, stiff यानी दम घुटना, और दम घुटा हुआ तो हम उसको बोलते हैं stiffed, S T I double F E D, ठीक। नेक्स्ट है आक्रमण करना किसी जगह पे, किसी देश पे, तो उसको हम कहते हैं उसको इन्वेड करना, इन्वेड। अभी पहले हमने एक शब्द पढ़ा था आक्रमण आ, करने वाला एरिया, तो उसको इन्वेजन एरिया बोलते हैं। इसी का वर्ब फॉर्म है इन्वेड यानी आक्रमण करना। नेक्स्ट है सेना में शामिल करना, तो उसको हम बोलते हैं एनलिस्ट करना। जरूरी नहीं सेना में ही करना हो, कहीं भी शामिल करना, लिस्ट में नाम जोड़ लेना, तो उसको कहते हैं एनलिस्ट, ठीक। नेक्स्ट है विनाशकारी पशु, तो उसको हम बोलते हैं पेस्ट, है ना, पेस्ट। वैसे तो वो पशु नहीं होते, वो बैक्टीरिया होते हैं, इंसेक्ट्स होते हैं, जिनके लिए पेस्टिसाइड बनाया जाता है। उसका ये शब्द होता है पेस्टिसाइड का आई सी I D जुड़ा होता है। पेस्टिसाइड का मतलब होता है जो खेतों में कीट पतंगे हो जाते हैं उनको मारने वाली दवाई, पेस्टिसाइड। तो जो विनाश करने वाले कीट पतंगे उनको मारने वाली दवाई पेस्टिसाइड, और पेस्ट अकेला बोला जाए तो विनाशकारी कीट पतंगे जो भी, ठीक। कठोर जो शब्द है उसके लिए वैसे, वैसे तो हम बोलते हैं बहुत हार्ड या फिर स्ट्रॉन्ग, और इसके लिए एक और शब्द है इसको हम ड्रास्टिक भी कहते हैं, ड्रास्टिक यानी कठोर, ठीक। नेक्स्ट शब्द है दुस्वप्न यानी बुरा सपना, जिसमें आप डर जाओ, दुखी हो जाओ, तो उसको हम इंग्लिश में बोलते हैं नाइटमेयर। नाइटमेयर हमेशा बुरे सपने को कहा जाता है, ठीक। फिर नेक्स्ट है तीव्र हो जाना, तो इसको हम एग्रेवेट कहते हैं, एग्रेवेट, एग्रेवेट यानी तीव्र हो जाना स्पीड में, ठीक। नेक्स्ट है ज्वार, ज्वार को हम बोलते हैं टाइड, टी I D E। इसका कपड़े धोने का एक पाउडर भी आता है टाइड नाम से। टाइड मतलब ये ज्वार, जब समुद्र की जो लहरें हैं वो ऊपर उठती हैं, बहुत ऊपर जाती हैं, फिर नीचे आती हैं, इसको हम बोलते हैं ज्वार, ठीक। नेक्स्ट शब्द है परंपरागत हृदय का आकार, जो जनरली ये एक, ये ऐसा माना जाता है कि जो हृदय है, दिल है, वो इस आकार का होता है। आपने देखा होगा वैलेंटाइन, वैलेंटाइन डे पे जो बलून्स बलून्स मिलते हैं वो इसी तरह के होते हैं, रेड वेड कलर के। तो वो परंपरागत हृदय का आकार जो माना जाता है वो वैलेंटाइन है, ठीक। नेक्स्ट है रक्तवाहिनियाँ, यानी जो हमारी नसें हैं बॉडी के अंदर, उनको हम हिंदी में रक्तवाहिनियाँ कहते हैं, और इनको हम ब्लड वेसल्स बोलते हैं इंग्लिश में। इसमें जो वेसल्स है ना, वेसल्स और वेन्स दो शब्द इस्तेमाल होते हैं नसों के लिए। तो ब्लड वेसल्स मतलब रक्तवाहिनियाँ जो हमारे खून को पूरी बॉडी में सर्कुलेट करती हैं। नेक्स्ट शब्द है नाजुक और सुकोमल, इसको हम बोलते हैं फ्रेगाइल। ये का नहीं है, फा है, इसको हम बोलते हैं फ्रेगाइल या फ्रेजाइल। कुछ लोग इसको जा भी पढ़ते हैं, आप जा पढ़िए चाहे गा पढ़िए, इस शब्द को याद जरूर रखिए। फ्रेजाइल या फ्रेगाइल का मतलब होता है नाजुक, जो जरा सा आप उसको गिरा दो तो टूट जाए, बहुत सुकोमल, ठीक। नेक्स्ट है तेज धावक। तेज धावक मतलब जो बहुत तेज दौड़ लगाता है, रनिंग करता है, प्राइज जीतता है, उसको हम बोलते हैं स्प्रिंटर। स्प्रिंटर मतलब होता है धावक, ठीक। फिर गति है तो इसको हम बोलते हैं पेज, स्पीड यानी पेज, स्पीड या गति, तो इसको हम बोलते हैं पेज, ठीक। नेक्स्ट है मुरब्बा। मुरब्बे को इंग्लिश में बोला जाता है जेली, कोई स्पेशल नहीं है। नेक्स्ट है अतिशयोक्ति, तो इसको हम बोलते हैं एग्जैजरेट करना किसी चीज़ को, एग्जैजरेशन या एग्जैजरेट, एग्जैजरेशन यानी अतिशयोक्ति करना, किसी बात को बहुत बड़ा चढ़ा के कहना, तो उसको हम बोलते हैं एग्जैजरेट करना किसी चीज़ को, ठीक। नेक्स्ट है हृदय कोश, तो इसको हम बोलते हैं वेंट्रिकल, वेंट्राइकल या वेंट्रिकल यानी हृदय कोश। नेक्स्ट शब्द है सिकुड़ना, तो सिकुड़ने को हम बोलते हैं टू कॉन्ट्रैक्ट, टू कॉन्ट्रैक्ट मतलब सिकुड़ना, ठीक। नेक्स्ट है उन्मादग्रस्त या भावुक, बहुत ज्यादा भावुक, ठीक, तो इसको बोलते हैं न्यूरोटिक, न्यूरोटिक, न्यूरोटिक यानी उन्मादग्रस्त या भावुक, ठीक। नेक्स्ट है बहकर जाना, तो बहकर जाती है अगर कोई चीज़ उसको बोलते हैं ड्रिफ्ट करते हुए चली जा रही है, ठीक है, ड्रिफ्ट करना यानी बहकर जाना। नेक्स्ट है उछलना या चढ़ जाना किसी चीज़ के ऊपर, तो उसको हम बोलते हैं स्किप, ठीक, या एक को मिस करके दूसरे को जाना तो स्किप करना होता है, ठीक। फिर है ज्वलन प्रणाली, तो उसको हम कहते हैं इग्निशन सिस्टम, इग्निशन सिस्टम यानी ज्वलन प्रणाली, ठीक। नेक्स्ट है विकासग्रस्त, यानी ऐसी जगह, ऐसा गांव या ऐसा एरिया जहां पे विकास नहीं हो रहा है, गवर्नमेंट ध्यान ध्यान नहीं दे रही है, तो इसको हम बोलते हैं out of tune, out of tune, जो ट्यून से बाहर हो गया है, वहां पे आप कोई ध्यान नहीं देता। नेक्स्ट है उत्पन्न करना, तो उत्पन्न करने के लिए शब्द यूज होता है जनरेट, किसी चीज को जनरेट करना मतलब उसको उत्पन्न करना, ठीक। फिर नेक्स्ट शब्द है चित्त वृत्तियां, तो इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं इम्पल्सेस, इम्पल्सेस मतलब चित्त वृत्तियां, ठीक। तो दोस्तों ये था इसका ज्योग्राफी और नेचर का पार्ट थ्री। आई होप कि आपको ये तीनों पार्ट्स पसंद आए होंगे और ये आपको अपने स्पोकन इंग्लिश में प्लस आपके कंपटीशन एग्जाम में हेल्प करेंगे। और ये वीडियो सीरीज़ आपको कैसी लग रही है आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। कुछ इंप्रूवमेंट चाहते हैं तो वो भी लिखिएगा। और आप चाहें तो मुझे Facebook पर फॉलो कर सकते हैं, वहाँ जाके आपको ये सर्च करना पड़ेगा। और आगे आने वाले वीडियोस को अगर आप देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो है वो मैं आपको अभी बता देता हूँ कि अगले वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं किचन से रिलेटेड सारे शब्द, ठीक है। किचन में जो भी सारी चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, है ना, या फिर जो भी वर्ब्स इस्तेमाल होती हैं, उन सबको हम एक ही वीडियो में डिस्कस करेंगे। वो वीडियो थोड़ा रिलेटेड होगा, अगला वाला रिलेटेड होगा सारी किचन की चीज़ों से, प्लस थोड़ा बड़ा भी होगा। आप उसको पेशेंस के साथ देखिए, उसमें मैंने सारे शब्द इंक्लूड करे हैं जो आपको किचन के अंदर मिलेंगे, किचन के अंदर होने वाली चीज़ें और किचन के अंदर किए जाने वाले काम, सारे वर्ड्स मैंने उस एक वीडियो में ऐड किए हैं। तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। और दैट्स ऑल फॉर टुडे, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।